Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। Friends, आज हम इस video में NGO के बारे में जानेंगे। NGO क्या है या NGO आप ज्वाइन करना चाहते हैं, किस तरह से आप ज्वाइन करते हैं या पूरी प्रोसेस क्या रहती है। सो NGO से जुड़े हुए कुछ पॉइंट्स हैं जो हम इस video में डिस्कस करेंगे। पहले हम वो पॉइंट्स देख लेते हैं। सो, इस video में हम जो चर्चा करने वाले हैं वो what is NGO, NGO है क्या, NGO के कार्य क्या होते हैं, ये क्या कार्य करते हैं, purpose of NGOs and how to join NGO. NGO अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप किस तरह से ज्वाइन कर सकते हैं एंड अगर आप खुद का भी NGO खोलना चाहते हैं तो आप कैसे बना सकते हैं NGO खुद का, and how to registered NGO. अगर आपने NGO बनाया है, खोला है, उसको आप किस तरह से रजिस्टर्ड कर सकते हैं और NGO के लिए फंड कहाँ से आता है। इसके अलावा कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको NGO में अगर आप अपना बनाना चाहते हैं तो आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की आवश्यकता पड़ सकती है। सो, ये कुछ पॉइंट्स हैं NGO से रिलेटेड जिसके बारे में हम इस video में जानेंगे। सो, अगर आप NGO join करना चाहते हैं या NGO से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहते हैं, video के एंड तक जरूर देखिएगा। इन सभी पॉइंट्स से रिलेटेड सारी जानकारी मैं आपको इस video में दूंगी। चलिए video स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले हम जानेंगे NGO क्या है। NGO का फुल फॉर्म होता है non governmental organization. It means यह एक प्राइवेट संस्था है, गवर्नमेंट का इसमें कोई भी हस्तक्षेप नहीं होता है और यह एक ऐसा संगठन है जिसे कोई भी व्यक्ति चला सकता है। बस इसके लिए कुछ रूल्स एंड कंडीशंस होती हैं जो आपको फॉलो करनी होती हैं। इंडिया में जो NGOs हैं वो सेंट्रल सोसाइटी एक्ट के अंतर्गत आते हैं, लेकिन जो राजस्थान स्टेट है अगर हम उसमें देखें तो राजस्थान में राजस्थान सोसाइटी एक्ट है जिसके अंतर्गत ये जो NGOs हैं वो आते हैं। अब हम जानेंगे NGOs के कार्य क्या होते हैं या हम कहें NGOs के उद्देश्य क्या रहते हैं, किस उद्देश्य से NGO खोले जाते हैं या बनाए जाते हैं या आप ज्वाइन करते हैं। तो NGOs का जो उद्देश्य होता है वो है लोगों की हेल्प करना, लोगों की मदद करना, गरीब अनाथ बच्चों को शिक्षा देना, एजुकेशन एंड बुक्स प्रोवाइड करना, वृद्ध लोगों की हेल्प करना। इसके अलावा और भी बहुत से कार्य हैं जो NGOs के द्वारा किए जाते हैं। हम इसको सरल भाषा में समझ सकते हैं कि जो समाज कल्याण से जुड़े हुए जो भी कार्य रहते हैं वो NGOs के द्वारा किए जाते हैं। लोगों की भलाई को लेकर के, समाज कल्याण को लेकर के, अगर आपके अंदर समाज सेवा की जो भावना है उस फीलिंग को लेकर अगर आप NGOs खोलना चाहते हैं या NGO join करना चाहते हैं तो आप ये कर सकते हैं। नेक्स्ट अब हम जानेंगे how to join NGO. अगर आप NGO join करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, NGO आप दो तरह से ज्वाइन कर सकते हैं। एक तो है कि अगर आप एज अ मेंबर कोई NGO है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर सेकंड ऑप्शन रहता है आप अपना खुद का NGO भी खोल सकते हैं। सो ये दो तरह से आप NGO join कर सकते हैं। हम सबसे पहले यहाँ पर जानेंगे NGO आप कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे कि आप अपना खुद का ना खोल के किसी NGO को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं। So how to join NGO.
अगर आप NGO join करना चाहते हैं तो इसकी भी कंडीशंस रहती हैं। एक तो ये है कि आपके अंदर समाज सेवा की भावना है और आप अपनी समाज सेवा के उद्देश्य से लेकर के आप किसी भी NGO को ज्वाइन कर सकते हैं। सेकेंड, अगर आपने इसका कोर्स किया हुआ है, बी एस डब्ल्यू या एम एस डब्ल्यू आपने किया हुआ है, जिन पर मैंने video भी अपलोड किए हुए हैं दोनों कोर्सेज पर, इसको करने के बाद में जब इंटर्नशिप के लिए आप कोई भी NGO join कर सकते हैं। इससे आपको एक्सपीरियंस होता है, आप काम करते हैं। और इसका तरीका है कि अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप सर्च कर सकते हैं किसी भी NGO को, जिस जो भी आपके एरिया में है, वहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं और वहाँ पर जाकर के अगर आप उसकी वेबसाइट पर ऑनलाइन अगर आप करते हैं, वैसे आप पर्सनली ऑफिस में जाकर के भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ऑनलाइन करते हैं तो वहाँ पर जो NGOs की वेबसाइट होती हैं, वेबसाइट पर आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको ऑप्शंस दिखाई देंगे, become member, get involved and internship. So आप इनमें से किसी को भी अगर आप इंटर्नशिप लेना चाहते हैं, इंटर्नशिप पर आप क्लिक कर देते हैं और वहाँ पर आपसे पूरी फिल डिटेल आपसे मांगी जाती है, आपकी जो भी डिटेल रहती है वो आपको फिल करनी होती है। उसके बाद आपका जो भी डिटेल है उसको चेक करने के बाद में NGOs आपको मेंबर बनाती हैं या आप इंटर्नशिप के लिए आप आपके लिए एग्री होते हैं या आपके लिए मेल कर दिया जाता है। वहाँ पर जो भी डिटेल मांगी जाती है, फ़ोन नंबर या email ID and other documents भी आपसे डिटेल में मांगे जाते हैं, आपकी क्वालिफिकेशन या जो भी आपसे मांगा जाएगा वहाँ पर आपको वहाँ पर फिल करना होता है। सो ये करने के बाद भी आप मेंबर बन सकते हैं या फिर आप इंटर्नशिप के लिए भी उसको ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन पहले अपना जो डिटेल है वो देने के पहले आप एक बार ये कंफर्म कर लीजिएगा जो वेबसाइट है वो रियल है, ऑफिशियल है, तभी आप अपना जो डिटेल है वो फिल कीजिएगा। सेकंड ऑप्शन रहता है हमारे पास खुद का NGO आप कैसे खोल सकते हैं। अगर आप अपना खुद का NGO खोलना चाहते हैं तो इसके लिए आपको मिनिमम सेवन मेंबर्स की आवश्यकता, एटलीस्ट आपके पास सेवन मेंबर्स ऐसे होना चाहिए जो एक ग्रुप में किसी उद्देश्य को लेकर के, पहले आप अपना उद्देश्य डिसाइड करेंगे कि आपको किस तरह से आ, किस फील्ड में आपको अपनी सेवा देनी है। मींस आप बच्चों से रिलेटेड करना चाहते हैं, महिलाओं से, या अलग-अलग उद्देश्य रहते हैं, उस उद्देश्य को आप जानिए और ऐसे कुछ मेंबर्स को आप सेलेक्ट कीजिए, चुन लीजिए जो आपके ग्रुप में एक साथ मिलकर के काम करें अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ। अब जब आप अपना खुद का NGO खोलते हैं तो कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको रिक्वायर्ड रहते हैं, जैसे कि trust deed and memorandum of association rules and regulations, memorandum articles of association regulations and ID proof, residence proof. ये कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको रिक्वायर्ड रहते हैं जब आप अपना खुद का NGO खोलते हैं। लेकिन जो NGO है वो अलग-अलग टाइप्स के होते हैं, अलग-अलग जो registration रहता है वो अलग-अलग है, जो मैं आगे आपको बताऊंगी। सो उस उद्देश्य से आपको ये डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड रहते हैं। अब हम जानेंगे how to registered NGOs को आप रजिस्टर्ड कैसे कर सकते हैं। तो जो NGOs रजिस्टर्ड करने की भी ये आपकी अपनी चॉइस होती है। अगर आप समाज सेवा करना चाहते हैं, सरकार से किसी भी तरह की कोई आर्थिक सहायता नहीं लेना चाहते हैं तो आपको रजिस्टर्ड कराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप रजिस्टर्ड कराते हैं तो आपको थोड़ा सा गवर्नमेंट से भी आर्थिक सहायता आपको मिलती है। तो रजिस्टर्ड आप कैसे करेंगे, थ्री एक्ट्स के अंतर्गत आप जो NGO है वो रजिस्टर्ड कर सकते हैं।
फर्स्ट रहेगा trust act, society act and companies act. ये थ्री एक्ट्स हैं जिसके अंतर्गत आप अपने NGO को रजिस्टर्ड कराते हैं। अब हम जानते हैं जो ट्रस्ट एक्ट है, अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग ट्रस्ट एक्ट अधिनियम है और अगर किसी स्टेट में कोई अधिनियम अधिनियमित नहीं है तो उस स्टेट में ट्रस्ट अधिनियम अट्ठारह सौ बयासी लागू होता है। अगर आप ट्रस्ट एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर्ड कराना चाहते हैं अपने NGO को तो कम से कम दो ट्रस्टी की आवश्यकता होती है। और रजिस्टर्ड कराने के लिए आपको जिस भी स्टेट से हैं, रिलेटेड स्टेट के जो चैरिटी कमिश्नर या रजिस्ट्रार होते हैं उस ऑफिस में, रजिस्ट्रार ऑफिस में आपको आवेदन पत्र देना होता है। ट्रस्ट एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर्ड कराने के लिए ट्रस्ट डीड डॉक्यूमेंट है जो आपको रिक्वायर्ड रहता है। ट्रस्ट डीड डॉक्यूमेंट की आपको आवश्यकता पड़ती है। सेकंड हम देखेंगे सोसाइटी एक्ट। अगर आप सोसाइटी एक्ट के अंतर्गत NGO को रजिस्टर्ड कराते हैं तो इसको सोसाइटी एक्ट के रूप में रजिस्टर्ड किया जाता है। किसी किसी राज्य में जैसे महाराष्ट्र हुआ, इसमें इसी एक्ट के तहत NGOs को ट्रस्टी के तौर पर भी पंजीकृत किया जाता है। सो ट्रस्ट सोसाइटी एक्ट के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन के लिए memorandum of association rules and regulation document है जिसकी आपको आवश्यकता रहती है और इसके लिए आपके पास मिनिमम सेवन मेंबर्स, एटलीस्ट आपके सेवन मेंबर्स आपके पास होना चाहिए, तब सोसाइटी एक्ट के अंतर्गत आप इसको रजिस्टर्ड करा सकते हैं। और अगर आप अपने NGOs को कंपनीज एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर कराना चाहते हैं तो इसके लिए आपको memorandum and articles of association and regulation document है, इसकी आपको आवश्यकता रहती है। सो ये थ्री एक्ट हैं जिसके अंतर्गत आप अपना NGO रजिस्टर्ड करा सकते हैं और इसमें जो लास्ट में जो कंपनीज एक्ट है इसमें थ्री मेंबर्स की आवश्यकता रहती है। सो ये आपके जो भी एक्ट में आप कर रहे हैं उस पर आपका डिपेंड करेगा आप कितने मेंबर्स का ग्रुप है आपका और कौन सा एक्ट के अंतर्गत आप इसको कराना चाहते हैं। अब हम जानेंगे बैंक अकाउंट। मीन्स आपने NGO बना लिया, अब इसमें आपका बैंक अकाउंट का भी रोल रहता है क्योंकि आपको जो फंड मिलेगा वो आपके बैंक अकाउंट में आएगा। तो इसके लिए आपको NGO के नाम से, जो भी आपका NGO का नेम है उसी नेम से आपका बैंक अकाउंट होगा और इसके लिए आपको पैन कार्ड लगेगा और साथ ही आपको रजिस्ट्रेशन भी देना होगा। जो आपने रजिस्ट्रेशन कराया है वो रजिस्ट्रेशन एंड अदर डॉक्यूमेंट्स रहेंगे जो आपको बैंक अकाउंट जब आप खुलवाएंगे तो आपको देना होगा। अब यहाँ पर जो फंड आता है वो कैसे आता है, तो फर्स्ट तो आप यहाँ पर अगर आपने रजिस्टर्ड कराया है तो आप गवर्नमेंट से आर्थिक सहायता ले सकते हैं। इसके अलावा आप अपनी वेबसाइट बनाते हैं, वेबसाइट पर आप डाल देते हैं तो जो भी डोनेट करना चाहते हैं वो डोनेशन देते हैं, या आप प्रोग्राम्स रख सकते हैं छोटे-छोटे, वहाँ पर जाकर के आप अपना ऐड कर सकते हैं और वहाँ से आपको डोनेशन मिल जाता है। ये स्टार्टिंग में होता है, फिर जैसे जैसे आपका ग्रो होता जाता है तो फंड आपको मिलता रहता है। आप बड़ी-बड़ी कंपनीज़ के कॉन्टैक्ट करते हैं या सेलिब्रिटी से कॉन्टैक्ट रहता है तो वहाँ से भी आपको डोनेशन मिलता है। साथ में रजिस्ट्रेशन है तो आपको गवर्नमेंट से भी आर्थिक सहायता मिलती है। सो इस तरह से आप अपना NGO बना सकते हैं। अब हम यहाँ पर अगर टॉप NGOs के नेम देखें इंडिया में तो Nanhi Kali, give India foundation, Goonj and HelpAge India, ये बहुत ही अच्छे NGOs हैं जो बहुत ही अच्छे और ऊंचे लेवल पर काम कर रहे हैं, बहुत अच्छे काम कर रहे हैं। सो इस तरह से आप भी अपना एक NGO स्टार्ट कर सकते हैं।
मुझे कमेंट किया गया था NGO से रिलेटेड जानकारी देने के लिए कि NGO हम कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, तो मैंने यहाँ पर आपको दोनों तरह से एक्सप्लेन कर दिया। अगर आप किसी NGO को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप किस तरह से ज्वाइन कर सकते हैं, या आप खुद का NGO खोलना चाहते हैं तो आप किस तरह से NGO खोल सकते हैं। सो, अगर आपने कोर्स किया है, बी एस डब्ल्यू या एम एस डब्ल्यू किया है, तब भी आप NGO join कर सकते हैं, या आपकी खुद की समाज सेवा से जुड़ी हुई भावनाएं अगर आपके अंदर हैं तब भी आप NGO join कर सकते हैं। अगर आपको ये video पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कर लीजिएगा। Thank you.